है नमस्कार में गुद्र स्राफ हंडी डीजी पी भिहार इसलिए वना रहा हूं कि बहुत लोगं को कंफ्यूजन है कि तीसरे चरण के लॉक्टाउन में साहित कुछ चूट है कोई चूट नहीं है कोई चूट नहीं है तीसरे चरण का लॉकडाउन की वैसे ही है जैसे पहले का लॉक्राउं था आम आदमी के लिए कोई छूट नहीं है के वल और इंज जोन में कुछ कंस्रक्शन एक्रिविटीज कुछ सरकारी कामकाज के लिए लाउ किया गया है विशेज परिष्थिती में कुछ दुकाने खुलने का संबंधित जिरा प्रसासन गड़ने ले सकता है बाकि कोई दुकान नहीं खुलेगा कोई कुछ भी नहीं कुलेगी स्कूल कॉलेज को सब बंध रहेंगे पहले ही कि तरह इसलिए इस बात को अच्छी तरह समझना है पास लेकर के श्रह काम से आदमी नहीं और पास लेकर के गाड़ी में भी बहुत जरूरी काम से कहीं जाना हो तो ड्राइबर के लावे तो आदमी और चूटकिसको है सभीत्रगार के मालवाख बाहन चलेंगे समगरी ढुने वाले बाहन चलेंगे और रक्रचास रक्षा स Abram संभनदी आपात कालिन से चालू रहेंगी और अवश्यक से चालू रहेंगी जैसे पहले चालू थी मजूर बहुत प्रिसानी से हो रहे हैं उनकी पीला से हम औगत रयत्र Ho learns करेंके अच्छी वेवस्ता है सम्मान के साथ हुंके ले जाए जाए जाएगा वहां कारूंटायन सेंटर बना है वहां और रहेंगे, खाएंगे, पिएंगे और जितने समय तक का समय बिताना है उतना बिता करके शुरच्छी तक में घरों को जाएंगे इसमें पूरी प्रसासन का डॉक्टर का स्वास्त से जुड़े हुए सभी कर्मचारियों का पूरा सहयोग करेंगे कहीं विवाद नहीं हमारे लोग भी बहुत कठिन परिखितियों में जान जोखिम में डाल करके काम कर रहे हैं आपके पूरी हमदर्दी है लेकि हम आपको बचाने के लिए बिहार को बचाने के लिए इस देश को बचाने के लिए हम आप पर इजागति कर रहे हैं हमें माप कर देंगे लिएकि ह पूलिस पर हमले भी कहीं कहीं हो जाते हैं उन्हों को कहना चाहता हूं कि पूलिह पर, प्रसासंद पर और मेडिकल के कर्णशादियों पर कोई भी अगर हमला करता है बहुत ही जगन्य अपराध है उनके साथ सक्थ कानूनी कारवाई की जाएगी सेक्रों लोगों को जेल में भेजा गया है अब आदमें उनका गुंडा पंजी में भी नाम लिख दिया जाएगा ताकि आगे के लिए उनको बहुत परेशामी हो और उसी तरह से सोशल मीडिया पर गलत पोस्ट करने वाले संपरदाय दंगा या फसाद की स्तिती पैदा करने वाले नफरत पहिनाने वाले जो पोस्ट करेंगे सेक्रों लोगों को हमनों जेल में दिया आप दिली में हो मंभी में हो आंदाबाद में देश के किसी कोने में हो लेकिस तरह का पोस्ट अगर करते हैं मुकदमा होगा आपको आज नकल पकड़ा जाएगा दर्ज होगा आप दहरती है इस दोती की गर्मा को बनाये रित ने में हमारा सहयोग करें और भीहार की जंता को मैं प्रणाम करता हूं कि आपके सहयोग से यह लोगडाउन सफल हुआ है आपके सहयो बचा है बचाएं आगे वाला समय और खतरे का है बहुत खतरा खामने है अगर आप अगले 15- 20 दिन तक बिहार को बच्छा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा यह देश बच जाएगा आप समय को पना